नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। थंबनेल पर जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, अंतिम प्रहार पार्ट बाईस है, इससे पहले इक्कीस पार्ट बन चुका है GS के नाम से। तो अंतिम प्रहार इसका नाम है, gic प्रवक्ता GS पेपर टॉप पचास प्रश्न। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, ये अंतिम प्रहार आपको जो है सत्रह यानी आज के डेट में, फिर अट्ठारह को भी आपको वीडियो मिलेगा अंतिम प्रहार पार्ट तेईस के नाम से, और उन्नीस तारीख को भी मिलेगा आपको वीडियो, जिस दिन एग्जाम है, ग्यारह ग्यारह बजे से एग्जाम है, तो उस दिन आपको चार बजे भोर में ही ये वीडियो मिल जाएगा अंतिम प्रहार तेईस का। यानी लगातार ये आपको वीडियो मिलेगा सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस को। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए, इसमें पहला क्वेश्चन है, पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने के बारे में जानकारी किस लेख से मिलती है? सारनाथ लेख, बेसनगर, अयोध्या लेख, हाथी गुम्फा लेख। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, अयोध्या लेख से। क्वेश्चन नंबर दो है, मध्यकालीन भारत के ऐतिहासिक स्रोतों में चकला शब्द का प्रयोग हुआ है यह, तो चकला क्या है? तो इसमें आंसर होगा सी, सूबा और परगना के बीच क्षेत्रीय इकाई था, लेकिन सरकार के समानार्थी नहीं था। तो सी वाला इसमें करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, सुरक्षा के लिए मराठों के राजस्व के दावों को किस नाम से जाना जाता है? सरदेशमुखी, चौथ या अवबाव या जमादानी। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, चौथ के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर चार है, दिल्ली में पुराना किला के सामने खैरुल मंजिल नामक मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? दिया इसमें हमीदा बानू बेगम, सलीमा सुल्तान, जीजी अंगा, माहम अनगा। इसमें आंसर हो जाएगा डी, माहम अनगा। क्वेश्चन नंबर पांच है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसकी तट रेखा सबसे लंबी है? महाराष्ट्र की, आंध्र प्रदेश की, केरल की या गुजरात की? तो इसमें सबसे तट किसकी है? गुजरात की है, बारह सौ किलोमीटर है इसकी। क्वेश्चन नंबर छह है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नदियों में से कौन सी पर्यावरण प्रदूषण के कारण जैविक आपदा घोषित की गई है? तो कौन सी नदी है? तो वह नदी का नाम है यमुना नदी।
क्वेश्चन नंबर सात है, राजस्थान मरुस्थल अथवा थार मरुस्थल निम्नलिखित में से किसका विस्तार है? तो ये विस्तार किसका है? तो ये है प्लास्टिसोइन और अभिनव जमाव का, प्लास्टोसिन एवं अभिनव जमाव का। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारत की निम्नलिखित नदियों में से कौन पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है? पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है, गोदावरी, ताप्ती, कावेरी या कबाम। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, ताप्ती। तो ताप्ती जो है पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है। क्वेश्चन नंबर नौ है, वैश्विक गांव की संकल्पना का विकास आधारित है, किस पर आधारित है? सामाजिक विकास पर, राजनैतिक विकास पर या परिवहन एवं संचार का विकास या अंतर्राष्ट्रीय संगठन। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, परिवहन एवं संचार का विकास। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित देशों में से किसमें प्रति गाय दुग्ध का औसत वार्षिक उत्पादन सर्वाधिक है? नीदरलैंड, ग्रेट ब्रिटेन, डेनमार्क या भारत। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, डेनमार्क में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में किसमें महिला साक्षरता दर सबसे कम है? यानी उत्तर प्रदेश का कौन सा ऐसा जिला है जहां पर महिला साक्षरता दर सबसे कम है? ऑप्शन दिया है इसमें रामपुर, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, श्रावस्ती में। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत के विभिन्न क्षेत्रों में उत्पादित सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा निम्नलिखित प्रमुख फलों में से किसकी किस्में हैं? शरीफा की है या संतरा की या अमरूद की या अंगूर की? इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, किसकी है? अंगूर की। ये अंगूर की प्रजातियों का नाम है सुल्ताना, गुलाबी, काली चंपा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित राज्यों में से कौन इलायची एवं काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक है? तमिलनाडु, गोवा, केरल या महाराष्ट्र। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, केरल। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित देशों में से कौन सा विश्व में आयोडीन का अग्रणी उत्पादक है? जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, चिली या चीन। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, चिली। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसमें ग्रामीण एवं शहरी दोनों क्षेत्रों में शिशु लिंगानुपात न्यूनतम है?
तो दिया है उत्तर प्रदेश, केरल, हरियाणा, जम्मू कश्मीर। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, हरियाणा। क्वेश्चन नंबर 16 है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसकी ग्रामीण जनसंख्या सर्वाधिक है? तो किसकी जो है ग्रामीण जनसंख्या सर्वाधिक है? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब या उत्तर प्रदेश। इसका आंसर हो जाएगा डी, उत्तर प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर 17 है, वर्तमान में जनसंख्या के सुखों का परित्याग किए बिना भविष्य के लिए ऊर्जा एवं अन्य संसाधनों की बचत निम्नलिखित में से कौन सी अवधारणा की परिभाषा है? तो ये है समपोषीय विकास की, समपोषीय विकास की। क्वेश्चन नंबर 18 है, विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। तो ये मनाया जाता है 11 जुलाई को। क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित में से कौन भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण करता है? तो भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण कौन करता है? केंद्रीय मंत्रिमंडल, लोकसभा, राज्यसभा या योजना आयोग। इसका आंसर हो जाएगा डी, योजना आयोग, जो अब जो है नीति आयोग के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 20 है, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सड़कों की लंबाई, ये लंबाई है, में भारत में प्रथम पायदान पर है? महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, महाराष्ट्र। क्वेश्चन नंबर 21 है, भारत में प्रत्यक्ष कर कोड निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? बिक्री कर से, आय कर से, उत्पाद कर से या सेवा कर से? इसका आंसर हो जाएगा बी, आय कर से। क्वेश्चन नंबर 22 है, ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय स्थित है। तो कहां पर है? एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम में है ये, ए इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 23 है, भारत सरकार द्वारा घोषित एबीसी इंडेक्स निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है किससे सर? ये संबंधित है कृषि से। किससे संबंधित है? कृषि से संबंधित है। कृषि नहीं होगा इसका आंसर। देखिए इसका आंसर हो जाएगा स्वास्थ्य से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक एवं सामाजिक मामलों के विभाग यूएन डीएसए के अनुसार विश्व का कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत शहरी क्षेत्रों में निवास करता है? तो ये निवास करता है पचपन प्रतिशत, पचपन प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर 25 है, निम्नलिखित में से कौन द्वितीयक प्रदूषक है? तो द्वितीयक प्रदूषक है कौन सा है इसमें? तो वह है कार्बन मोनोऑक्साइड। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड।
Carbon monoxide. Question number 26 है, निम्नलिखित पारिस्थितिकी तंत्रों में से किसमें प्रजातीय विविधता सापेक्ष काफी अधिक होती है? तो ये किसमें होती है? तो ये होती है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में। क्वेश्चन नंबर 27 है, निम्नलिखित में से कौन कीटों से प्राप्त नहीं होता है? रेशम, शहद, लाख, मोती। तो मोती जो है कीटों से प्राप्त नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, निम्नलिखित में से कौन सामान्य परिस्थितियों में वृक्ष के पत्तों की सरसराहट का डेसिबल स्तर प्रदर्शित करता है? तो ये प्रदर्शित करता है 20 डेसिबल। क्वेश्चन नंबर 29 है, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन कॉप 21 आयोजित हुआ था। तो ये कहाँ पर आयोजित हुआ था? तो ये हुआ था पेरिस में। क्वेश्चन नंबर 30 है, जलवायु परिवर्तन पर भारत की प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना कब लोकार्पित की गई थी? तो ये लोकार्पित की गई थी 2008 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 31 है, सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? सबसे अधिक तो वो है सागरीय यानी महासागर। क्वेश्चन नंबर 32 है, इंसिनेटर्स का प्रयोग निम्नलिखित किसके लिए किया जाता है? तो इसका प्रयोग किया जाता है कूड़ा कचरा को जलाने के लिए। क्वेश्चन नंबर 33 है, हरित गृह प्रभाव क्या है? तो हरित गृह प्रभाव जो है वैश्विक ताप में वृद्धि होता है। क्वेश्चन नंबर 34 है, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक गैस का मुख्य भाग है? तो प्राकृतिक गैस का मुख्य भाग मीथेन होता है। क्वेश्चन नंबर 35 है, पशुओं को दिया जाने वाला कौन सा दर्द निवारक, पशुओं को दिया जाने वाला कौन सा दर्द निवारक भारत में गिद्धों के लगभग विलुप्त होने के लिए उत्तरदायी है? तो वह है डिक्लोफिनेक। इसमें आंसर हो जाएगा डी, डिक्लोफिनेक। क्वेश्चन नंबर 36 है, निम्नलिखित देशों में से कौन 2015 में सर्वाधिक CO2 का उत्सर्जक था? तो ये था, इसमें आंसर हो जाएगा ए, चीन था। क्वेश्चन नंबर 37 है, निम्नलिखित में से किसका वेग अधिकतम होता है? कास्मिक किरण का, प्रकाश का, या इलेक्ट्रॉन का, या पराध्वनि का? इसमें आंसर हो जाएगा बी, प्रकाश का। क्वेश्चन नंबर 38 है, गैफ्रीन होता है। तो गैफ्रीन क्या होता है? तो ये जो है कार्बन का नैनो प्रतिरूप होता है। क्वेश्चन नंबर 39 है, ध्वनि का वेग अधिकतम होगा, ध्वनि का वेग अधिकतम होगा किसमें? इस्पात में। क्वेश्चन नंबर 40 है, धुआं में आंखों को प्रभावित करने वाला कौन सा शक्तिशाली उत्तेज्य होता है? तो इसमें होता है पैराक्सी एसिटाइल नाइट्रेट, डी वाला सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, a brief history of time नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है स्टीफन हॉकिंस द्वारा। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, निम्नलिखित में से कौन विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है? संतरा, सेब, गाजर, आंवला। सबसे अच्छा स्रोत है आंवला। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, निम्नलिखित ग्रहों में से कौन जीवन के अस्तित्व के लिए उपयुक्त हो सकता है? तो वह है मंगल ग्रह पर। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, आइंस्टाइन को निम्नलिखित में से किस सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो ये दिया गया था प्रकाश विद्युत के सिद्धांत के लिए, प्रकाश विद्युत के सिद्धांत के लिए। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, निम्नलिखित ऊर्जा स्रोतों में से कौन पर्यावरणीय प्रदूषण नहीं उत्पन्न करता है? तो वह है सौर ऊर्जा। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, राज्य के नीति निदेशक तत्व सहज अध्ययन के लिए निम्न में से कौन से भागों में विभाजित किए जाते हैं? तो ये किए जाते हैं समाजवादी, उदार बौद्धिकतावादी, गांधीवादी, उपरोक्त सभी। इसका आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, निम्नलिखित में से किसे अशोक चंद्रा द्वारा भारत में आर्थिक मंत्री परिषद कहा गया? तो ये कहा गया था योजना आयोग को। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, भारतीय न्यायिक व्यवस्था में जब जनहित याचिका को शामिल किया गया उस समय भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? उस समय भारत के मुख्य न्यायाधीश थे पी एन भगवती। इसका आंसर हो जाएगा C, P N Bhagwati. Question number उनचास है, द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर पुस्तक के लेखक कौन हैं? इसके लेखक हैं संजय बारू। क्वेश्चन नंबर पचास है और अंतिम क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा की अंतिम बैठक की सही तिथि बताइए। तो अंतिम बैठक की सही तिथि थी 24 जनवरी 1950 को। उसी दिन सभी सदस्य ने जो संविधान पर हस्ताक्षर किए थे और 26 जनवरी को संविधान लागू किया गया था। तो अंतिम बैठक इसमें पूछ रहा है सही अंतिम तिथि, तो 24 जनवरी 1950 था। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।